Hello student, myself Kiran Sharma from Happy Cambridge School. बेटा आज की इंग्लिश की क्लास में हम अपनी activity प्रेजेंट टेंस करेंगे। उसके अंदर हमें सिंपल एंड progressive इसके अंदर फिलअप करने हैं। Fill in the correct form of the verb given. Present tense simple और progressive. अब आप ये सोच रहे होंगे कि progressive क्या होते हैं और सिंपल। सिंपल प्रेजेंट टेंस जो हम प्रेजेंट इंडेफिनिट करते हैं, progressive प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस, और इनके रूल्स भी आपको पता है। अब हमें ये इसके अंदर फिल अप करने हैं। आपको यहाँ पे वर्ब दिए हुए हैं, ठीक है, और ये आपको खुद देखना है कि मुझे यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट फिलअप करना है या प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस या progressive जिसको हम बोलेंगे। सबसे पहले हमारा सब फर्स्ट सेंटेंस देखिए, Dad dash us to school every morning. यहाँ पे लिखा हुआ है ड्राइव, तो मैं यहाँ पर भर फिलअप करूँगी प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल। यहाँ पे कर देंगे हम ड्राइव्स, ठीक है, D R I V E S. यहाँ पे ड्राइव्स एस इसलिए लगा बेटा क्योंकि ये हमारा सिंगुलर था, और आपको पता भी जब हमारा सिंगुलर आ जाएगा तो हमने वहाँ पर एस या ई एस लगाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में। Next, Max dash at an internet cafe this summer is working, is working. Present continuous में क्या होता है, is am are plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगाते हैं, ठीक है। मैक्स, मैक्स क्या हमारा सिंगुलर, और सिंगुलर के साथ मुझे क्या लगाना है, इज लगाना है, ठीक है, और प्लूरल के साथ मुझे आर लगाना है, और आई के साथ हम एम लगाएँगे, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ हमें I N G लगाना है। Next, we dash abroad this year because of the pandemic. यहाँ पे देखो not going, ठीक है, और यहाँ पर क्या आ जाएँगे, वी are not going, यानी कि इस साल हम अब्रोड नहीं जा रहे हैं पैंडमिक के कारण। Fourth, it never dash in the Atacama desert in Chile. यहाँ पे क्या आ जाएगा? रेन्स। इसको हम यहाँ पर फिलअप कर देंगे rains. Next, Marty dash to the fitness centre on Monday, not usually go. अब इसमें देखिए हम क्या करेंगे, does not, does not usually, U S U A double L Y, usually go. Verb आपको पीछे ही दिया बेटा, इसी में से आप देख देख के आपको फिलअप करना है। यहाँ हमारा नेगेटिव का था, ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का, इसीलिए हमने यहाँ पर डज नॉट लगा दिया। उसके बाद आता है मेरा sixth, what is that I dash sounds that are not there. यहाँ पे लिखा हुआ है here I am hearing, H E A R I N G. उसके बाद हमारा सेवन आता है, we dash of leaving Britain next year, we might go to America. Bracket में क्या है? Think, we are thinking, T H I N K I N G. इस तरह से बेटा ये आपको दिए हुए हैं ट्वेंटी फाइव। ये देखो आप, इन सबको आप अपनी इंग्लिश की ग्रामर की नोटबुक में कर लेना, ठीक है। अगर कहीं पर आपको प्रॉब्लम आएगी तो हम इसको ऑनलाइन क्लास में भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। आप इसको उतार लेना अपनी नोटबुक में, कहीं आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है ऑनलाइन क्लास में डिस्कस कर लेंगे। थैंक्स।